करे अपन दुख सुनाई रे हीरो।
माता जी रोना नहीं, रोइए मत, आप रोइए आप आप रोइए मत, आप रोइए मत, रोइए मत, आ, आप रोइए मत। आपको
अपन करम में अगिया लगावा भैया।
अच्छा, आपके कितने लड़के हैं?
हमारे चार ठे बिटिया तो हैं।
हम्म। खाली चार बिटियां हैं, बेटे नहीं हैं।
नहीं दो
आपको बता दें ये माता जी हैं, ये बता रही हैं कि हमारे केवल चार बेटियां हैं, बेटे नहीं हैं। शायद यही वजह है कि sudai ram yadav इस घर में अपनी धाक जमा देते हैं।
यहाँ होला रहे काहे ना अकेले हम भजन करी थे, हम भजन पर रटल रही थे भैया।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अब जब हमार पति जी जब कुछ दिन बीत गया, जब कंकाल करम करवाए ले तब हमार पति जी लख गए सुदई के।
हम्म। हम्म।
सुदई <coughs> हो गए ना लाखन के मानत इहाँ काई रोवत हमार लड़कियाँ कहाँ बा, जाई पता लगाए तो वो उड़ के खड़ा हो गए।
हाँ हाँ। हम्म।
खड़ा हो के आन दौड़ के सुधी बरे सुदई सुदई आन थर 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 कांपत हैं।
हम्म हम्म हम्म।
सुदई कहत ही हम बहुत कांच के पक्का है, हम किसी के लड़के बच्चे के ऊपर बिटिया के ऊपर हम निगाह नहीं घुमाए थे।
हम्म।
हाँ
हाँ, कहते हैं कांच के पक्के हैं, किसी लड़के लड़की के ऊपर हम निगाह नहीं दौड़ाते हैं।
हाँ कोई मार हाँ ये ये।
ये sudai ram yadav बोल रहे थे। नमस्कार, आप देख रहे हैं PG News, मैं प्रवीण नाविक आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वक्त मेरी मौजूदगी है उत्तर प्रदेश के भदोही ज़िले में। अगर हम बात करें ना कि कौन कहता है कि बुढ़े इश्क नहीं करते हैं, लेकिन बुढ़े इश्क करते हैं, कोई शक नहीं करते हैं। आपको बता दें कि ऐसा ही एक मामला भदोही जनपद के sudai ram yadav, sudai ram yadav नाम है और एक दो बच्चे की माँ माँ के साथ lovemarriage शादी कर लेते हैं। अगर उनकी उम्र की बात किया जाए तो उनकी उम्र साठ से पैंसठ साल बताई जा रही है और लड़की की जो उम्र है वो तीस साल बताई जा रही है। और क्या कुछ मामला है, ऐसे में हम लड़की के माताजी के पास हैं और वो तमाम हरकत उनकी जानना चाहेंगे कि कैसे सुदई राम घर पर आते थे और एक लड़की को किस प्रकार से अपने चंगुल में फंसाया और लास्ट में शादी कर लिया। आपको यहाँ तक बता दें कि sudai ram yadav की शादी भी हो गई है, उनके बच्चे भी हैं, उनके बच्चे के बच्चे हैं, मतलब अगर बताया जाए ना नाती पोते सब हैं। लेकिन sudai ram yadav कैसे एक तीस वर्ष की एक लड़की के साथ कैसे शादी कर लेते हैं, ये सारे प्रकरण पे हम लोग बातचीत करेंगे। लड़की की माताजी हमारे साथ हैं और हम लोग भदोही में हैं। आइए हम बातचीत करने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, यही माताजी हैं और इनका रो रो के बुरा हाल है। ये ये आप ये देख सकते हैं। माताजी रोइए मत, माताजी आप आप रोइए मत, रोइए मत, रोना नहीं है, रोना नहीं है, रोना नहीं है माताजी, रोना नहीं। ये देख सकते हैं माँ की तबीयत बहुत ज़्यादा ये डिस्टर्ब हो चुकी है इस प्रकरण से। ये आप देख सकते हैं।
के करे अपन दुख सुनाई रे हीरो।
माता जी रोना नहीं, रोइए मत, आप रोइए आप आप रोइए मत, आप रोइए मत, रोइए मत, आ, आप रोइए मत, आपको
अपन करम में अगिया लगावा भैया। ऐसा नहीं हम जान दे रहे।
रोइए मत, आप रोइए मत, आप रोइए मत। सुनिए ना, सुनिए ना, एक मिनट सुनिए, खाली एक मिनट सुनिए। हम लोग आए हैं, थोड़ा सा बात कर लीजिए। हम लोग शासन प्रशासन से लगे हुए हैं और
जन्म कोई दुखिया अब मैं भी पतिया देख के हम बदाबा।
माता जी रोइए ना, रोइए मत, आप आप रोइए मत। अगर आप रोएंगी तब कैसे बात हो पाएगी, बताइए ना। आप रोइए मत, आप रो, सु, सुनिए सुनिए ना, एक मिनट सुनिए, एक एक मिनट सुनिए, आप रोइए मत, आप रोइए मत, पहले सुनिए, सुनिए, आप हमारी बात सुनिए।
ए मोरे भैया।
मैं आपके लड़के जैसा हूँ, बस हम एक दो सवाल करेंगे, ज़्यादा आपसे बात नहीं करेंगे क्योंकि आपकी तबीयत ख़राब है। आ, देखिए ये माता जी हैं, रो रो के बुरा हाल है ये माता जी को। मैं आपको बता दें कि एक अगर तीस वर्षीय लड़की जिसकी माँ ने शादी की थी और उसके दो बच्चे भी थे, लेकिन एक बिरहा गायक sudai ram yadav के साथ वो शादी कर लेती है। अच्छा माता जी ये बताइए, क्या कुछ प्रकरण है, sudai ram yadav कैसे घर पे आते थे, शुरू शुरू का कुछ जरा बात बताइए।
जरिए तो बतावत है ई शादी की हे बाया वखर का पूरा भैया ओकर हिताई बननिया उरा माई के नैहर है।
हम्म
उही को वजह से हमार सास रही तब के ओकर परिचय बा।
हम्म हम्म हम्म
हमारे सास ससुर के परिचय से ही आवत रहा है।
हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा, आपके कितने लड़के हैं?
मौसी मौसी रही। हमारे चार ठे बिटिया तो हैं।
हम्म खाली चार बेटियां हैं, बेटे नहीं हैं।
नहीं दू
आपको बता दें ये माता जी हैं, ये बता रही हैं कि हमारे केवल चार बेटियां हैं, बेटे नहीं हैं। शायद यही वजह है कि sudai ram yadav इस घर में अपनी धाक जमा देते हैं। अच्छा माता जी, यहाँ पे जब sudai ram yadav घर पे आते थे, का का करत रहन, कैसे कैसे रहत रहन?
भैया हो आवत रहे लिट्टी खात रहे सोवत रहे
हाँ। हम्म।
उठा गया कह गए कि यह होला रहे काहे ना अकेले हम भजन करी थे हम भजन पर रटल रही थे भैया।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अब जब हमार पति जी जब कुछ दिन बीती गया जब कंकाल करम करवाए ले तब हमार पति जी लख गए सुदई के।
हम्म। हम्म।
सुदई <coughs> हो गए ना लाखन के मानत इहाँ काई रोवत हमार लड़कियाँ कहाँ बा।
हाँ हाँ।
जाई पता लगाए तो वो उड़ के खड़ा हो गए।
हम्म।
खड़ा हो के आन दौड़ के सुरती बरे सुदई सुदई आए थर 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 कांपत हैं चोर हो गए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमारी ल...
वो रंगे हाथ पकड़े गए।
हाँ।
आपको बता दें कि ये जो माता जी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही हैं, इनकी बेटी के साथ वो वहीं घर के बगल पकड़े गए।
हाँ।
इनके पति जी जाके पकड़ते हैं तब वो कांपने लगते हैं।
हाँ।
फिर क्या कुछ होता है माता जी?
तब ही आए पा कांपे लगन तो कहाँ सुदई ई का होता है अब।
हम्म। हम्म।
कहाँ कहाँ हमें देखा है, हमें देखा है।
हम्म।
कहाँ है हमार लड़कियाँ कहाँ बा?
हम्म।
कहाँ लड़कियाँ तोरे हम का जानी।
हम्म।
लड़कियाँ तो वहाँ कहती फरार हो गई पूर्व बले।
हम्म। हम्म।
तो <coughs> कहाँ पेट पिरात रहा।
हम्म।
कहाँ हाँ अच्छा भैया पेट में तब चला आए नहीं तो सुदई हम रुमाल ले रहन तो गरवई कस देते सब कहानी ख़त्म हो जाता है।
हम्म। हम्म।
जना उनका बुद्धि काम के चला आए नहर समझे भैया?
हम्म। हम्म। चाचा जी इधर चले आए।
नहर चले आए।
हम्म हम्म हम्म।
अब भैया नहीं तू ही गरबई कस देते तब सवेरे से बाबा की बेटी कहाँ रही काहे रोवत रही है?
हम्म।
तो सब ये सुदई कहा थी हम बहुत कांच के पक्का है हम किसी के लड़के बच्चे के ऊपर बिटिया के ऊपर हम निगाह नहीं घुमाए थे हाँ।
हम्म। हाँ कहते हैं कांच के पक्के हैं, किसी लड़के लड़की के ऊपर हम निगाह नहीं दौड़ाते हैं।
हाँ कि मार हाँ ये ये सुदई sudai यादव।
ये sudai ram yadav बोल रहे थे। हाँ। हम्म हम्म हम्म।
सीधे
अच्छा माता जी, ये जमीन उमीन का क्या मामला है? सुन रहे हैं जमीन उमीन भी आपका हड़पा है।
सुना तब कुछ दिना हमार बिटिया खूब लिट्टी चोखा साग सब्ज़ी ढोया हमसे हरकी कि साग सब्ज़ी मत ले जा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वो हमार पति जी हर की साग सब्ज़ी मत ले जा साग सब्ज़ी का होए?
हाँ।
तो माने न अपन जबरी लेती हूँ।
ये sudai ram लेके आते थे, आपके यहाँ लेके आते थे।
हाँ हाँ हमारे यहाँ।
हाँ। हम्म।
तो भाई ऐसे ऐसे जहाँ जाएँ घुमावें टहरावें खूब फुलाएँ पैसा कौड़ी दिहें लिखाए लिहें लिखाए के बाद तब हमारी हमार बिटिया हमार बिटिया कहा जा लिख दे।
हम्म। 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 हम्म।
लिखाए से भी हमार लड़की सुदई फुलाए रहे।
हम्म। हम्म।
लड़कियाँ सुदई के फुलाए रहे और और लड़कियाँ सुदई लड़कियाँ सुदई के फुलाए रही और लड़कियाँ सुदई लड़कियाँ के फुलाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तब भीतर आई गाय में खेलत रहन गोल गोल खेलत रहन गाय में तो का हम जानते हैं कि हमारे संगे यही धोखा कमाई सुदई और हमार लड़की कमाए।
हम्म। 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 अच्छा माता जी, आप अपने लड़की की पहली शादी कहाँ की थी?
हाँ मलुआ पर
मलु गांव का क्या नाम है?
मलुआ तारा।
अच्छा, मलुआ तारा, वहाँ शादी की थी। वो आदमी आपके लड़की को मानता था या नहीं मानता था?
नहीं मानता रहा नहीं मानत कम मानत रहा कम मानत रहा।
हाँ हाँ। कम मानत रहा। तब आपकी लड़की फिर सुदई के साथ रहने लगी।
तब कहे हमें इस, इसी के साथ जाबै हम उनके साथ न रहबै।
हम्म। उसके बाद शादी कर लेती है आपकी लड़की, फिर जाके मंदिर में शादी कर लेती है, माला पहना देती है उनको।
हाँ उनके साथ हाँ। हाँ माँ की शादी हाँ माला अपन ही पहले हैं अपन ही।
हाँ, वो उनको पहना दिए, वो उनको पहना दिए।
तब तो हमार खेत ई लड़किया हमार लिखाई दिहिस ई लड़किया काहे लेवे हमसे झगड़ा करे कजिया करे।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ई सुदैया कुल माला फेरे रहा न चित्त तोड़ाऊँ कह क्या जौन केहू से सुध जिनकर ख्याल जिनकर तब एकर काम होए।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
तो कही जात
ये क्या किया था, कुछ किया था क्या ऊपर, मतलब आपके पति के ऊपर?
कि ये होए कि ये होए भैया हम ओकर जानत हई कि बताए हमें।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म।
हम्म।
बताए ना भैया जौन जौन किए है मति भ्रष्ट कई के हमसे हमसे तो अब हमारे पति जैसे खूब लड़ाई खूब लड़ाई रच के ना लड़ाई गारी गुप्ता कुल दे तो हम पति कितना सुनी कितना बर्दाश्त करी।
हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम पति जौन मोहन इसका वही कहे हम कहा जात है तो सधाने जाए उनके संगे ने सा वो था राय से जाए बेराय के मत जो ना राय से जाए राजी से जाए ओकर बाद दूसर बा हाँ तो बिना राय के जाबे सबके
हम्म। हाँ हाँ। हाँ। हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म। आपको बता दें कि ये मामला जनपद भदोही का है। ये माताजी जो स्क्रीन पर आपके साथ दिखाई दे रही हैं, जिन्हें आप देख रहे हैं अपने YouTube स्क्रीन पर, आपको बता दें कि इनकी एक लड़की थी, जिस लड़की की शादी ये माताजी कर देती हैं, उसके दो बच्चे होते हैं और इनके पास लड़के नहीं थे, उनकी देख रेख करने के लिए वो अपने मायके रहती थी। इनके कोई दूर के रिश्ते के एक sudai ram yadav आते हैं इस घर में और ये इस घर में लड़के न होने की वजह से इस घर में वो आ, उस लड़की के साथ बातचीत करते हैं और यहाँ पे हर दूसरे तीसरे दिन घर पे आने लगते हैं और धीरे-धीरे उस लड़की से प्रेम प्रसंग हो जाता है।
हाँ हाँ बात है। तो
sudai ram yadav की एज जो है वो 60 साल, अ, अ, प्लस है, मैं आप लोगों को पहले भी बताया और आज भी बता रहा हूँ। और उसके बाद ये क्या करते हैं, इनकी लड़की से शादी कर लेते हैं और आज माताजी का बुरा, रो रो के बुरा हाल है, पिताजी की तबीयत खराब है, वो अस्पताल में एडमिट हैं। और आपको बता दें यहाँ तक ही नहीं, इनको यहाँ तक नहीं छोड़ा गया, इनके ज़मीन को भी sudai ram yadav अपने नाम कब्जा कर लेते हैं, उनके पास बाकायदा कागज़ भी है, है ना?
हाँ और दस बीस सौ लड़की के नाम बा उ कहिए कि लिखाए पर जौन लाल डाउन लगा रहा तब के लिखाए।
जो लड़की उनके साथ गई है दस बीस उसके नाम पे है और sudai ram yadav लिखवा लेते हैं, पंद्रह बीस वो ले लेते हैं।
हाँ वो लिखाई लिए बा। यहाँ के पंद्रह बीस साल ले वो ले लिए।
अब अगर ये कहा जाए ये माता जी को अब ये बि-, बिना ज़मीन को कर दिया गया है, इनके पास ज़मीन इनके नाम से एक भी नहीं है। और आपको बता दें कि, अ, माता जी एकदम पूरी तरह से बुरी तरह से परेशान हैं और, अ, अब क्या कहें, अपने दुख को, दुख भरी कहानी है। और गांव समाज में लोग इनको तमाम प्रकार के ताने मार रहे हैं कि आपके लड़के इस प्रकार।
बहुत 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 चुटकु चुटकुला बोला था ना भैया ला मलाई खात रहला कितना धक्का लागत रहा।
हम्म, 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 हम्म,
अपना दुई पुरवा खाए दैया तो उनके एक पुरवा दे।
हम्म, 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 हम्म।
जाने ला खात रहा ना मलाई खात।
इस प्रकार की, अ, बातें हैं। सबसे बड़ी बात यह है ना, जो sudai ram yadav हैं, देख लीजिए माताजी के रो रो के बुरा हाल है। माताजी रोना नहीं है, अ, इस दुख की घड़ी में आपको लड़ना है मजबूती के साथ और आप जीतेंगी, आपके साथ न्याय होगा, टेंशन मत लीजिए। आ, आपको बता दें कि sudai ram yadav जो हैं, आ, वो लगातार इस परिवार के साथ उन्होंने अन्याय किया है। अगर शादी की बात, अगर शादी किए होते तो ठीक होते, लेकिन इनकी ज़मीन भी हड़प ली गई है। माता जी आपको रोना नहीं है। हालांकि इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट राय में अपनी राय जरूर दीजिएगा। मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में और एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।